नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। छत्तीसगढ़ के जिला कोरबा के आंगनवाड़ी केंद्रों में anganwadi karyakarta, सहायिका और मिनी anganwadi karyakarta के पदों पर भर्ती किया जाएगा, जिसके अंतर्गत लगभग 10 से 15 आंगनवाड़ी केंद्रों में भर्ती किया जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इसी के बारे में पूरी डिटेल से मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। अगर आप लोग चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि ऐसी काम की वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग यहां पढ़ सकते हो, विज्ञापन जारी किया गया छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग के द्वारा, जिसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ के जिला कोरबा के आंगनवाड़ी केंद्रों में anganwadi karyakarta, सहायिका और मिनी anganwadi karyakarta के पदों पर भर्ती किया जाएगा। एकीकृत बाल विकास परियोजना अंतर्गत पोड़ी उपरोड़ा परियोजना के आंगनवाड़ी केंद्रों में रिक्त पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। पोड़ी उपरोड़ा परियोजना के अंतर्गत कुल 11 रिक्त पदों पर भर्ती के लिए आवेदन 2 मार्च 2022 से आमंत्रित किया गया है। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि 16 मार्च 2022 निर्धारित की गई है। पोड़ी उपरोड़ा परियोजना के अंतर्गत आने वाले गांवों के आंगनवाड़ी केंद्रों के लिए anganwadi karyakarta के 5 पद, सहायिका के 4 पद और मिनी कार्यकर्ता के टोटल 2 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मंगाया गया है। आवेदन निर्धारित प्रारूप में कार्यालय परियोजना अधिकारी एकीकृत बाल विकास परियोजना पोड़ी उपरोड़ा में निर्धारित तिथि तक कालीन समय में सीधे अथवा पंजीकृत डाक या साधारण डाक के माध्यम से जमा कर सकते हैं। भर्ती के संबंध में नियम, शर्तें, आवेदन प्रारूप एवं अन्य जानकारी के लिए परियोजना कार्यालय पोड़ी उपरोड़ा में संपर्क कर सकते हैं। परियोजना अधिकारी ने बताया कि anganwadi karyakarta, सहायिका और मिनी कार्यकर्ता के रिक्त पदों में भर्ती के लिए आवेदिकाओं को उसी गांव की निवासी होनी चाहिए जिस गांव के आंगनवाड़ी केंद्रों में पद रिक्त हैं। आवेदिका की आयु 18 वर्ष से लेकर 44 वर्ष के मध्य होनी चाहिए। एक वर्ष या अधिक सेवा का अनुभव रखने वाली कार्यकर्ता, सह सहायिका एवं संगठिका को आयु सीमा में 3 वर्ष की छूट दी जाएगी। anganwadi karyakarta और मिनी कार्यकर्ता पद के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता 12वीं तथा 11वीं बोर्ड उत्तीर्ण होनी चाहिए। इसी प्रकार anganwadi sahayika पद के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता 8वीं बोर्ड उत्तीर्ण होना चाहिए। तो दोस्तों, आप लोग बहुत समय से ये सवाल पूछ रहे थे कि कोरबा जिले के आंगनवाड़ी केंद्रों में कब भर्ती किया जाएगा। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, लगभग 10 से 15 ग्राम पंचायतों के आंगनवाड़ी केंद्रों में भर्ती किया जाएगा। यहाँ पर डिटेल से यहाँ नाम दिया गया है, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो। और दोस्तों, इन पदों के लिए न्यूनतम जो शैक्षणिक योग्यता मांगा गया है 8वीं, 12वीं या 11वीं बोर्ड अगर आप लोग उत्तीर्ण हो तो आप लोग इन विभिन्न पदों के लिए आवेदन कर सकते हो। और दोस्तों, अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए, जैसे कि आप लोगों को मासिक वेतन कितना दिया जाएगा, आप लोगों को आवेदन पत्र कहाँ से मिलेगा, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर पता दिया गया है। परियोजना कार्यालय पौड़ी उपरोड़ा में जाकर आप लोग वहाँ के जो अधिकारी होंगे, आप लोग इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हो। और इस विज्ञापन का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके और अच्छे से पढ़ सकते हो। उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि ऐसी काम की वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।